C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है दसवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग दो।
पेश है दसवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग दो का नवा पाठ।
जीलानी बानो, सफ़ा नंबर उनहत्तर। तारुफ़ अफसाना निगार जीलानी बानो, पैदाइश 1933। जीलानी बानो का असल वतन बदायूं, उत्तर प्रदेश है। उनके वालिद हैदराबाद, आंध्र प्रदेश जाकर बस गए और यहीं उनकी पैदाइश हुई। जीलानी बानो का पहला अफसानवी मजमुआ रोशनी के मीनार सन उन्नीस सौ अट्ठावन में शाये हुआ। नरवान और कुन उनके दूसरे अफसानवी मजमुओं के नाम हैं। उन्होंने कई नॉवलेट भी लिखे जिनमें जुगनू और सितारे और नगमे का सफ़र के नाम नुमायां हैं। उनके दो नॉवल ऐवान गज़ल और बारिश संग बहुत मकबूल हुए। जीलानी बानो के अफसानों और नावलों का असल मौजू हैदराबाद के ज़वाल के बाद जागीरदारों की बिखरती हुई ज़िंदगी है। उन्हें ज़बान बयान पर कुदरत है। उसके अलावा वो हैदराबाद की मखसूस बोली का इस्तेमाल भी बड़ी चाबुक दस्ती से करती हैं। सफ़ा नंबर सत्तर। Afsana Doshala Afsana NIgar जीलानी बानो।
आइए अब सुनते हैं अफसाना निगार जिलानी बानो का Afsana Doshala.
आखिर सरवर के समझाने बुझाने से अम्मा जान का दिल हार ही गया। उनका दिल जो अब इतना बूढ़ा हो चुका था कि मुदाफ़ियत की सकत ही ना रही थी, और वो दिन आन पहुँचा कि उनका टूटा फूटा संदूक रस्सियों से जकड़ा दालान में रखा था। सरवर ने उसके ऊपर सुतली से बंधा हुआ बिस्तर, एक लोटा, नाश्तेदान और पानदान लाकर रख दिया था। बहू ने उन्हें अपना पुराना बुर्का ठीक ठाक करके दे दिया। इस उम्र में उन्हें अपना चाँद सा चेहरा चमकाने के लिए अब सियाह बुर्क़े की तो ज़रूरत ही न थी।
घिसी हुई आधी आधी सलीम शाही जूतियाँ अंगूठों में अटकाए वो सारे घर में सटर पटर करती फिर रही थीं। अपनी सठियाई हुई यादों को इकट्ठा करके बार बार सोचती कि अभी कौन कौन सी चीज़ों की उठाधरी करनी है। उन पर वो वहशत सवार हो चुकी थी जो सफ़र का आगाज़ होती है। इधर उन्होंने कमरे से बाहर कदम रखा, उधर उनका पोता तौकीर और उसकी बहन जमाल कोठरी का जायजा लेना शुरू कर देते थे। वहाँ की हर चीज़ अम्मा जान के काम की थी। मकड़ी के जाले भरे टूटे फूटे सामान के ढेर पर वो माया का सांप बनी बैठी थीं। जमाल महज उन्हें सताने के लिए अगर ज़मीन पर से पान का डंठल भी उठा लेती थी तो वो चौंक पड़ती। अब ए बेटा, क्या ले जाए है? वो मेरे काम का है। अब उन्हें दूर से सुझाई थोड़ी देता था, बस यूँ ही अलल टप कह देती।
ये पान का डंठल भी?
जमाल बुरा मानकर दिखाती। हैं, देखूँ? वो उसकी हथेली अपनी आँखों से लगाकर यकीन कर लेती। मगर तुझे हर चीज़ उठाने का लपका क्यों है? उनका जी डूब जाता था। उन बच्चों की वजह से तो हर वक्त उनकी गर्दन पर तलवार लटकी रहती थी। ये बात न थी कि उन्हें अपने पोते और पोती से नफरत हो, मगर जिनके पास दौलत हो, उसका दिल तो धड़का ही करता है। हर तरफ़ डाकुओं के पड़ाव नज़र आते थे। उनके चार बड़े लड़के एक लड़की समेत पाकिस्तान सिधार चुके थे। एक सरवर ही था जो किलरकी पर कनात किए बाप दादा की उस पुरानी हवेली में चिराग जला रहा था। इस हवेली की भी अम्मा जान की तरह कमर झुक चुकी थी और दांत भी टूट गए थे। दरअसल सरवर की बीवी ना चाहती थी कि वहाँ भी चार जिठानियाँ और एक सास हर वक्त उसे बहू बहू पुकार कर उसकी गर्दन झुकाए रखें। मगर अम्मा जान घर ना छोड़ने के बहाने अब भी आंका संभाले उसकी गर्दन पर सवार थीं। वैसे घर से मुराद अब सिर्फ़ उनकी कुठरिया थी। जूं जूं घर पर बहुओं और उनकी औलाद का कब्जा होता गया, वो पीछे हटती गईं।
यहाँ तक कि अब उस टपकती छत की सीली कोठरी पर उनकी इजारादारी रह गई थी। वहाँ उन्होंने हर वो चीज़ जमा कर रखी थी जो उनकी बहुओं के ख्याल में फेंक देने के काबिल थी। वहाँ उनकी ज़िंदगी के सारे टूटे फूटे जंग आलूदा कलपुर्जे पड़े थे। टूटे फूटे फानूस के रंगीन टुकड़े, ज़िंदगी भर सारी तकरीबों में सिए जाने वाले कपड़ों की कतरने कतरने हो गया, कतरने। वहाँ उनकी ज़िंदगी के सारे टूटे फूटे जंग आलूदा कलपुर्जे पड़े थे। टूटे हुए फानूस के रंगीन टुकड़े, ज़िंदगी भर सारी तकरीबों में सिए जाने वाले कपड़ों की कतरनें, उन बच्चों के खिलौने जिनके बच्चे भी अब खिलौनों से नहीं बहलाए जा सकते। ये सब दौलत उन्होंने लकड़ी के संदूकों में इतनी एहतियात से छुपा रखी थी जैसे हनूत करके अपनी यादों की मम्मियाँ सजा रखी हों। सफ़ा नंबर इकहत्तर। इसमें वो ज़रे बफ्त की अचकन थी जो अम्मा जान के अब्बा ने दूल्हा बनते वक्त पहनी थी और उन सच्ची चीनी की रकाबियों के टुकड़े थे जो उनकी अम्मा अपने जहेज में लाई थीं। उनके अब्बा का फरगल था और उनके दादा का तारीखी दोशाला। जिस वक्त वो सारी बाजियाँ हार के ज़िंदगी के नापैदा किनार किनार नहीं कनार। जिस वक्त वो सारी बाजियाँ हार के ज़िंदगी के नापैदा कनार समंदर में गोते लगा रही थीं तो इस दुशाले की मोहब्बत गुमशुदा जजीरे की तरह पाली थी। उनकी अंधेरी कोठरी में वो हज़ार कैंडल पावर का बल्ब था, जिसकी रोशनी में कोई राह कठिन न लगती थी। दोशाले का कपड़ा हर हर तह पर से पापड़ की तरह टूट चुका था, मगर उसके कारचोब में से कई सेर चांदी निकाली जा सकती है। ये बात एक दिन बीवी ने सरवर को समझाई और दूसरे दिन अम्मा जान अपने बीमार भतीजे को देखने गईं तो वो दोशाला बड़ी एहतियात से निकाला गया। बहू ने उसकी जगह अपनी पुरानी रजाई रखकर सात गठरियों की तय पक्के टाँकों से सी। उसी तरह से पुराना अजारबंद ऊपर से लपेटकर संदूक में रखा और संदूक के ऊपर सब गठरियाँ, पोटलियाँ, अफीउन की डिब्बियाँ, दवाइयों की शीशियाँ और बालाई का दोना हर चीज़ यूँ जमाई कि सिवाय गर्द के कोई चीज़ अपनी जगह से ना हिली।
अम्मा जान की आँखों में अब इतना दम कहाँ था कि रोज रोज पक्के टाँके उधेड़ कर दोशाले को जमाने की हवा से मैला करती। इसलिए वो बड़े इत्मीनान से बहू की पुरानी रजाई सीने से लगाए जिए जा रही थीं। रात रात भर जाग कर उसकी हिफाजत करती। बात बात पर ऊँची होकर बहू को जवाब देती। बला से उनका बेटा एक एक पैसे को उन्हें तरसाए। वो चाहें तो आज अपने दादा का दोशाला बेचकर ठाट करें। उस दोशाले की हिफाजत के लिए उनके सारे भूले बिसरे ख्वाब चौखट पर धरना दिए बैठे रहते थे। सफ़ा नंबर बहत्तर। अगर जरा सी लापरवाही से खुदा न खास्ता दोशाला खो जाए तो उसके साथ अम्मा जान का बचपन खो जाता। ब्याही ज़िंदगी की अजियतनाक मिठास और बुढ़ापे की तस्कीन आमेज़ कड़वाहट। तौबा है, अब इतनी लाशों पर रोने के लिए आँसू कहाँ से आएँगे? इसीलिए तो उन्हें अपने पाँच बच्चों को उनकी औलाद समेत भूल जाना पड़ा था। वहाँ से जिसका खत आता अम्मा जान के लिए तड़प रहा है। उन्हें क्या मालूम कि अम्मा पर किसकी मोहब्बत खुदाई कर रही है। वो तो अपनी दानिस्त में छोटे बेटे की मोहब्बत के ताने देते थे, या फिर अम्मा जान से अपना वतन नहीं छोड़ा जाता। अब ये कौन जानता था कि अगर कोई उनकी गठरिया उठाकर दोज़ख में रख दे तो वो वहाँ भी उसी सुकून के साथ संदूक से पीठ लगाए तस्बीह पढ़े जाएँगी। दिन भर में सिर्फ़ दो तीन बार किसी खास ज़रूरत के लिए खुले आसमान तले से गुजरती थीं। उनकी बला से यह आसमान हिंदुस्तान का हो या पाकिस्तान का। कभी कभी जमाल उनका पल्लू पकड़कर ठिनकने लगती।
दादी, हमें लक्कड़ दादा का दुशाला दिखाइए।
अच्छा अच्छा, दिखा दूँगी किसी दिन। वो टाल जाती, क्योंकि सामान खोलकर बैठती थीं तो जमाल और तौकीर छीना झपटी शुरू कर देते थे। कोई फानूसों के शीशे लिए भागा जा रहा है, कोई मिट्टी की टूटी गुड़िया पार करने की फिराक में है। घबराकर वो संदूक बंद कर देती थीं। अगर यूँ सखी दाता बनकर बैठती तो ये गंझाए गरा माया कैसे जमा हो पाते? नवादरात जमा करना कैसा जान जोखम का काम है, ये तो कुछ वही जानता है जिसने अम्मा जान की तरह अपना ऐश आराम तज दिया हो। सफ़ा नंबर तिहत्तर।
वो तो ज़िंदगी के बचे कुचे दिन भी इसी तरह गुजारने का पक्का इरादा किए बैठी थीं कि उनके बड़े बेटे का खत आया। उनकी बड़ी पोती का ब्याह तय हो चुका था। अगर अब भी अम्मा जान ना आईं तो फिर कभी ना आए। उनके बेटे समझते थे कि उनकी अम्मा टूटे ठीकरों के नीचे सोने की ईंटें छुपाए बैठी हैं। कहीं ऐसा ना हो कि किसी दिन अम्मा के सो जाने का तार आ जाए और सरवर के नसीब जाग उठें। कोठरिया की दौलत ज़िंदगी की तरह प्यारी थी, मगर ज़िंदगी तो न थी। क्या मालूम कल कलां को उनकी आँखें पट से बंद हो जाएँ और उनके बच्चे पाकिस्तान में बैठे उन्हें पुकारते रह जाएँ। उन्हें समझाने के लिए हालात अपनी दलीलें देकर आए और वो बेबस हो गईं। सरवर को तो अल्लाह मियाँ ने छप्पर फाड़ कर मौका दिया था। लुपाई छुपाए पासपोर्ट तैयार करवा लिया। साथ के लिए एक दोस्त भी ढूंढ दिया। बहू ने आनन फानन सामान तैयार करके दालान में रख दिया। मारे मोहब्बत के अम्मा जान के लिए खालिस घी की कहकर बनास्पति में खजूरें भी तल दीं। अम्मा जान ने दोशाला जैसी कीमती चीज़ साथ ले जाना मुनासिब न समझा। कौन जाने वहाँ उनके बेटे उल्टी सीधी पट्टी पढ़ाकर दोशाला हथिया लें तो? और जो कुछ संदूक में भरा जा सका ठूंस लिया। जब उन्होंने एक भरपूर निगाह डालकर कोठरी को ताला लगाया तो आँखों से सैलाब उमड़ पड़ा। जैसे उन्होंने ज़िंदगी की सारी हारें सब जीतें अंदर बंद कर दी हों। फिर वो बहू से लिपट कर खूब रोईं।
अब ये कोठरी तुम्हारे हवाले कर रही हूँ बहू। मेरे बाद तुम ही इसकी मालिक होगी।
ये बात उन्होंने बड़े सोच विचार के बाद कही थी, ताकि बहू अभी से बेसब्र ना हो जाए।
दादी, आप लकड़ दादा का दोशाला कौन से संदूक में रखे जा रही हैं?
तौकीर ने बड़े इश्तियाक से पूछा।
ए खबरदार जो दादी को जाते वक्त सताया।
हम्म! बहू ने उसके दो थप्पड़ लगाए और अम्मा जान को कसम खाकर यकीन दिलाया कि वो कोठरी की कोई चीज़ न छुएँगी। अम्मा रेल में बैठी तो उनका जी हल्का हो गया। उन्होंने कोठरी में ये मोटा अलीगढ़ वाला ताला डाला था।
सिर्फ तीन महीने की ही तो बात है। उन्होंने गैर इरादी तौर पर इजार बंद में कुंजी टटोली। बंबई पहुंचकर एक हफ्ता होटल में ठहरना पड़ा। सरवर के दोस्त ने जाने क्या मुश्किल सा नाम बताया कि अम्मा जान का वो नहीं बना है। आखिर अल्लाह अल्लाह करके थकी हारी अम्मा जान जहाज में सवार हुईं। तब सरवर के दोस्त ने जेब में से एक पोस्ट कार्ड निकालकर उन्हें सुनाया। ये पोस्ट कार्ड उनके पोते तौकीर ने बड़ी नस्तालीक उर्दू में लिखा था।
दादी जान, सलाम अलैकुम। और कदम बोसी, यहाँ सब खैरियत है। और आपकी खैरियत नेक मतलूब। दीगर अहवाल यह है कि जनाब लकड़ दादा साहब का दोशाला कहीं ना मिला।
हैं?
मैंने और जमालू ने सारा कमरा छान मारा। बराए करम बवापसी डाक मुताला फरमाइए कि आपने दोशाला कहाँ रख दिया है। जमालू आपको सलाम लिखवा रही है। फ़कत आपका खादिम तौकीर मिर्ज़ा, मुतल्लिम जमात पंजम, अलिफ, बाकलम खुद।
ख़त सुनाने के बाद सरवर के दोस्त ने देखा कि अम्मा जान उस दुशाले की तलाश में कहीं जा चुकी हैं। ताज्जुब के मारे उनका मुँह खुला रह गया था और मुट्ठियाँ भिंची हुई थीं, जैसे वो दोशाले को पकड़े लटकती रह गई हों। जीलानी बानो, सफ़ा नंबर चौहत्तर। मश्क। सवालों के जवाब लिखिए।
सवाल नंबर एक, अम्मा जान को दोशाले से लगाव क्यों था? सवाल नंबर दो, अम्मा जान दोशाले की हिफाजत के लिए क्या-क्या तदबीरें करती थीं? सवाल नंबर तीन, उनकी अंधेरी कोठरी में वो हज़ार कैंडल पावर का बल्ब था जिसकी रोशनी में कोई राह कठिन ना लगती थी। इस जुमले की वजाहत कीजिए। सवाल नंबर चार, तौकीर का ख़त सही अल्फाज के साथ लिखिए।
इसी के साथ ये सबक ख़त्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग दो का नवा पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ दस आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.